हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech. गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने laptop battery की हेल्थ कैसे चेक कर सकते हैं, कितनी हेल्दी है अभी आपके लैपटॉप की battery, अगर हेल्दी नहीं है तो क्या उसको चेंज कराने का टाइम आ गया, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे with the help of command prompt. तो यहाँ पे आपको जाना है अपने लैपटॉप में, आ, सर्च में जाना है और CMD टाइप और कमांड प्रॉम्प्ट को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर आपको रन कर लेना है। ठीक है, येस पे क्लिक करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट आपका कमांड प्रॉम्प्ट आपका एज एडमिन यहाँ पे रन हो गया है। यहाँ पर आपको एक कमांड यूज लेनी है। एक्चुअल में यहाँ पे दो कमांड है जिनकी मदद से आप battery रिपोर्ट को जनरेट कर सकते हैं, जितना भी एनालिसिस है battery का उसको आप जनरेट कर सकते हैं। तो मैं आपको दोनों कमांड बता देता हूँ जिससे कि आपकी नॉलेज में रहेगा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे पावर सी एफ जी, ठीक है, उसके बाद एक स्पेस देंगे, then एक हाइफन लगाएंगे, then लिखेंगे एनर्जी। ठीक है, power config space hyphen energy, just आप ये लिख के आप एंटर बटन प्रेस करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं enabling tracing for 60 seconds, observing system behaviour. तो सिस्टम का बिहेवियर चेक कर रहा है इस टाइम। जब आप यहाँ पर battery रिपोर्ट जनरेट कर रहे हो, आपका सिस्टम आपका सिस्टम चार्जर से प्लग्ड इन नहीं होना चाहिए, battery पर वर्क करना चाहिए जिससे कि battery के बिहेवियर को एनालाइज किया जा सके। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा टाइम लेगा, विद इन 60 सेकेंड आपको यहाँ पे रिपोर्ट जनरेट करके दे देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आउटपुट आ गया है, एनालिसिस कंप्लीट, यहाँ पे 8 एरर्स, 8 वार्निंग और 24 इंफॉर्मेशनल वगैरह यहाँ पे आया है। और यहाँ पे नीचे आपको जो एक इंपॉर्टेंट लाइन देखनी है, सी विंडोज सिस्टम 32 में एक यहाँ पे रिपोर्ट जनरेट हुई है energy report dot H T M L के नेम से, इसको जाके आपको देखना है। ठीक है, इसको हम देखेंगे, उससे पहले मैं आपको एक कमांड और बता देता हूँ। ठीक है, उससे भी यहाँ पर रिपोर्ट जनरेट होती है अलग नेम से। यहाँ पे आप लिखेंगे power C F G, then space देंगे, फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे, then यहाँ पे लिखेंगे battery रिपोर्ट। ठीक है, दूसरी कमांड सिर्फ ये है, इन दोनों ही कमांड से आउटपुट आपको सेम मिलता है, जस्ट यहाँ पे फाइल अलग हो जाती है, पाथ सेम रहता है। तो यहाँ पे भी आपको देखना है battery life report save to file path C Windows system 32 battery report dot H T M L. तो ये दो फाइल यहाँ पे क्रिएट हो गई है, कहाँ पे, सी विंडोज सिस्टम 32 में। चलिए चलते हैं वहां पे, सी ड्राइव में चलते हैं, अपने दिस पीसी में गए, सी ड्राइव में गए, सी ड्राइव में यहाँ पे हमें जाना है विंडोज में, विंडोज में जाने के बाद हमें जाना है सिस्टम 32 में। ठीक है, यहाँ पे सिस्टम 32, तो यहाँ पे दो फाइल यहाँ पे जनरेट हुई है, उनको चेक कर लेते हैं एक बार। ठीक है, सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं battery रिपोर्ट। ठीक है, battery रिपोर्ट पे आप डबल क्लिक कर सकते हैं, दोनों ही फाइल एच टी एम एल होगी तो आपके ब्राउजर में ओपन होगी। battery रिपोर्ट का हमने ओपन किया तो यहाँ पे battery रिपोर्ट ओपन हो गई है। दूसरी फाइल को भी हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं जिससे कि हम कंपेयर भी कर पाएंगे दोनों के रिजल्ट को। ठीक है, दूसरी फाइल है एनर्जी रिपोर्ट, क्योंकि आप देख सकते हैं कमांड प्रॉम्प्ट में एक हमारी energy report dot H T M L create हुई है और एक battery report dot H T M L. तो ये कमांड प्रॉम्प्ट ही क्रिएट करता है, तो हम इसको भी ओपन कर लेते हैं।
ठीक है, अब दोनों को हम यहाँ पे एक बार रीड कर लेते हैं। इसमें काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आती है, आपके कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन से लेके आपकी battery के बिहेवियर तक की इंफॉर्मेशन इसमें रहती है और किस वजह से आपकी battery अगर प्रॉपर वर्क नहीं कर रही है, इस तरह का सॉल्यूशन और एरर्स भी इसमें रहते हैं। तो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं, आप देख सकते हैं ये battery रिपोर्ट आ रही है, कंप्यूटर नेम वगैरह यहाँ पे आ रहा है, इससे मतलब नहीं है। इंस्टॉल्ड बैटरीज आप देखते हैं, battery रिपोर्ट वाली हम फाइल देख रहे हैं इस वक्त एच तो इसमें battery का नेम आ रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है battery का नेम। आप डायरेक्ट इस नेम से सर्च कर सकते हैं battery को, जस्ट इसको आप कॉपी करेंगे और गूगल पे पेस्ट करेंगे और सर्च करेंगे तो एग्जैक्ट battery आपको शो कर देगा। ठीक है, ये मैन्युफैक्चरर, यहाँ पे मैन्युफैक्चरर कोड यहाँ पे आ रहा है जिसकी मदद से आप battery सर्च कर सकते हैं। सीरियल नंबर क्या है battery का, कौन सी केमिस्ट्री से लिथियम आयन battery है, और यहाँ पे डिजाइन कैपेसिटी और फुल चार्ज कैपेसिटी आ रही है। ये एक चीज है जो मेन चीज है जिससे आप अपनी battery की हेल्थ पता लगा सकते हैं। ठीक है, दोनों ही चीजों को समझना जरूरी है। डिजाइन कैपेसिटी वो कैपेसिटी होती है जिस पैरामीटर पे आपकी battery डिजाइन की गई है कि हाँ भाई इस लेवल तक आपकी battery चार्ज होल्ड कर सकती है। और दूसरा फुल चार्जिंग कैपेसिटी वो कैपेसिटी है जो इस वक्त करंटली आपकी battery चार्ज होल्ड कर पा रही है। अगर ये दोनों सेम है at current situation, that mean कि आज की सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपकी battery पूरी तरीके से हेल्दी है। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि फुल चार्ज कैपेसिटी आपकी डिजाइन कैपेसिटी से कम हो जाती है, that mean कि आपकी जो battery है उसकी हेल्थ घट रही है। आप उसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं, अपने कैलकुलेटर में जाइए, कैलकुलेटर ओपन कीजिएगा। अब मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूँ, तो यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ कि किस तरीके से आप हेल्थ कैलकुलेट कर सकते हैं करंट सिचुएशन में। अगर सपोज आपकी फुल चार्ज कैपेसिटी यहाँ पे कम है, जैसे सपोज 35,000 कैपेसिटी है मेरी फुल चार्ज कैपेसिटी, और यहाँ पे डिजाइन कैपेसिटी जो है वो आप देख ही रहे हैं 37,905, ठीक है। और इसको आप कैलकुलेट करते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, तो आपके पास टोटल परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगा कि हाँ भाई 92.3% मेरी battery जो है वो हेल्दी है। ठीक है, अगर बहुत ही ज्यादा कम होता जा रहा है that mean की जो battery है वो आपकी उसकी हेल्थ डैमेज हो रही है, और उसका मतलब होता है कि आपको अपनी battery चेंज कराने की जरूरत है। ये तो वो कंडीशन है जिसमें आपका जो battery है वो करंट सिचुएशन में है, क्योंकि डिजाइन कैपेसिटी भी एक ऐसा पैरामीटर है जो समय के साथ चार्जिंग साइकिल्स के साथ कम होता रहता है। ठीक है, एक्चुअल में जब battery आपने जब अपना फर्स्ट टाइम लैपटॉप अनबॉक्स किया गया था, जब आपने एक्चुअल में battery अपने सिस्टम में प्लेस की होगी या लैपटॉप में यूज की होगी, उस टाइम डिजाइन कैपेसिटी एकदम अलग होगी। वो कैसे चेक करते हैं चलिए बताता हूं मैं आपको। यहाँ पे मैंने आपको बताया था नेम जस्ट आप कॉपी कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इस नेम से आप अपनी battery फाइंड आउट कर सकते हैं। इन फ्यूचर अगर आपको battery रिप्लेस भी करनी हो तो आप सेम नेम से आप battery परचेज कर सकते हैं। तो जस्ट मैंने इसको कॉपी किया, ठीक है, गूगल पे गए हम, जस्ट मैंने इसको पेस्ट किया और सर्च किया। सर्च करते ही आप देख सकते हैं battery for HP laptop यहाँ पे लिखा आ रहा है और यहाँ पे सेम वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो रही है, हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो battery है, सेम battery जो हमारे लैपटॉप में लगी हुई है, उसकी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे शो कर देगा। तो आप देख सकते हैं इसकी एक्चुअल इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है, एस के you code वगैरह, वोल्टेज कितनी है, कैपेसिटी कितनी है, थ्री सेल्स वगैरह। ठीक है, तो यहाँ पे हमें कैपेसिटी से मतलब है, ये वो कैपेसिटी है जो एक्चुअल में कंपनी मेड, जब आपको company first time battery provide कर रही है लैपटॉप के साथ, वो कैपेसिटी है। तो आप देख सकते हैं 48 वॉट आवर यहाँ पे लिखा आ रहा है। अगर हम इसको मिली वॉट आवर, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो रिपोर्ट आ रही है Battery health रिपोर्ट, वो मिली वॉट आवर में आ रही है। अगर हम 48 वॉट आवर को मिली वॉट आवर में कन्वर्ट करें तो एक्चुअल डिजाइन कैपेसिटी आपके पास आ जाएगी। कर लेते हैं, चलिए 48 वॉट आवर, ठीक है, टू मिली वॉट आवर। तो यहाँ पे हम वेबसाइट पे आ गए हैं, डायरेक्ट वैल्यू एंटर कर लेते हैं। 48 वॉट आवर को जब हमने यहाँ पे कन्वर्ट किया मिली वॉट आवर में, आप देख सकते हैं 48,000 मिली वॉट आवर आ रहे हैं। तो ये एक्चुअल डिजाइन कैपेसिटी है। तो अगर हम आज की सिचुएशन के हिसाब से देखें, अगर मैं अपने लैपटॉप में देखूं तो मेरी आज की सिचुएशन के हिसाब से जो जो लैपटॉप की battery है वो एकदम हेल्दी है, क्योंकि 100% यहाँ पे मुझे आउटपुट मिल रहा है, 100% चार्ज वो होल्ड कर पा रही है। ठीक है, लेकिन अगर मैं डिजाइन कैपेसिटी के हिसाब से देखूं तो 48,000 मिली वॉट आवर इसकी डिजाइन कैपेसिटी थी। अगर मैं कैलकुलेट करूं यहाँ पे, आ, अगर सपोज 37,905 अपॉन 48,000, ठीक है, और इसको हम मल्टीप्लाई करें 100 से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 78.9% यहाँ पर मेरी Battery हेल्दी है, अगर मैं उस कंडीशन से कंपेयर करूं जब मैंने लैपटॉप लिया था। ठीक है, तो 5-6 साल में इतना डिक्रीमेंट तो हो गई हो, क्योंकि लैपटॉप को मेरे 5-6 साल हो चुके हैं यहाँ पे। लेकिन आज की सिचुएशन के हिसाब से जो मैं साइकिल यूज कर रहा हूं उस हिसाब से battery एकदम 100% हेल्दी है। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आपका जो फुल चार्ज कैपेसिटी है वो बहुत ज्यादा डाउन चला गया है या फिर डाउन जा रहा है in respect to time, that mean कि आपको अपनी battery चेंज कराने की जरूरत है, आपकी battery अब डैमेज होने की तरफ बढ़ रही है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं डायरेक्ट, आपके पास सभी एस्पेक्ट से मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से आप कंपनी फिटेड battery से आप चेक कर सकते हैं आपकी battery आज कितनी हेल्दी है, और आज की डेट में आप ये चेक कर सकते हैं कि आज कितनी हेल्दी है। I hope कि जो जानकारी है आपके लिए कंफ्यूजन तो नहीं होगा। यही सेम चीज, यही सेम चीज आपको दूसरी रिपोर्ट में, क्योंकि हमने दो रिपोर्ट जनरेट करी थी, यही सेम चीज आपको दूसरी रिपोर्ट में मिलेगी, काफी सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन आपको चेक करनी है सिर्फ battery इंफॉर्मेशन। तो battery इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी यहाँ पे, आप देख सकते हैं।
Battery इंफॉर्मेशन, डिज़ाइन कैपेसिटी आपको शो कर रहा है सैंतीस हज़ार नौ सौ पाँच और लास्ट फुल चार्ज कैपेसिटी यहाँ पे शो कर रहा है सैंतीस हज़ार नौ सौ पाँच। ये जब भी आप हर बार चेंज करेंगे ये चेंज होता रहेगा, लेकिन अगर ये सेम आ रहा है that mean कि आपकी battery प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। लेकिन लास्ट फुल चार्ज जो battery है अगर वो डिक्रीज हो रहा है that mean कि आपकी battery चार्ज होल्ड नहीं कर पा रही है, उसमें प्रॉब्लम आ चुकी है, तब आपको battery चेंज कराने के बारे में सोचना चाहिए। I hope कि ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए इन्फॉर्मेशनल होगी, कुछ ना कुछ आपको इस वीडियो से जरूर सीखने को मिला होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।